कि आपका अपना चैनल भूनादी जोपाल दोस्तों भी हम खड़े हैं तो आगहाट सीर नदी के पास जो काफी दूर्गा मिलाका है कुल कुछी से काफी दूर पढ़ता है हाथ पर रहावी दिलाका है और यह वही नदी है जहाँ पर 13-14 साल के बच्चे को फेकने की बात सामने आ रही है दरसल कहाए जा रहा है कि कल उस बच्चे के अचानक से मौत हो जाती है पेड़े पर चढ़ने के बाद लेकिन जो साथी होते हैं साथी घर में बताने के बजाए इस बच्चे को इस नदी मे जो अच्छा क्या हुआ थे हुआ कि हमारे गड़ा कटा गाओं के बच्चे पांच बच्चे आये हुए थे अब पांचों बच्चे तुमल कहते हैं जिसको गाओं-दियाद की भासा में उसको निकालने के लिए लोग चड़े हुए थे जिसका अंड़ा को अदिवासी जब डेट हो जाता है तो उनको डर लग जाता है कि हमको घर वाले मारेंगे पिटें कुस बोलेंगे डर के कारण सुवह नदी में ला करके उसको बहादेते हैं सुबहा सुबहा देते हैं कल सामकी बात है जल सामकी जी तो चलिए गाओं की कुछ और भी लोग हैं मुसे जनन पूरा ग्रामवासी पूलीस टीम सब खोज रहे हैं उसको मिलने पर यहीं पर यहीं पर यहीं पर डालना बताया गया है तो इसके आधार पर हम लोग यहां से पूरा पानी में खोटे-खोटे नीचे तक गए हुए हैं देखे मिलेगा हैं बच्छे कुमर कितनी होगी चौदा साल की है कच्छा आठवे में पढ़ता था देख सकते हैं अधाना परवारी कुनकुर के हां मुदूद उनका कहाना है कि रेस्क्यू की टीम लगी है गाओं के लोग लगे हैं और उस बच्छे की खोजबीन चल रही है लेकिन अभी तक उस बच्छे कोई शुलाग नहीं मिल रहा है बहराल इस घटना को लेकर करके हम आपको अपडे